Hi everyone, कैसे हो आप सभी लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं Rahul Jaiswal एंड स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर हमारे यूट्यूब चैनल JR Tutorials में। फ्रेंड्स, आज अगेन आपके सामने एक मोस्ट इंपॉर्टेंट मैथ्स का Lecture video लेकर आ गया हूं दोस्तों, जिसमें हम पढ़ने वाले हैं हमारे 10th standard के लिए मैथ्स सब्जेक्ट का जो पार्ट टू होता है, यानी कि ज्योमेट्री सब्जेक्ट का जो हमारा चैप्टर चल रहा था फ्रेंड, जिसका नाम है सर्कल। लेकिन आज हम लोग सर्कल नहीं पढ़ने वाले हैं दोस्तों, क्योंकि मैं आपको बता दूं क्योंकि हमारा सर्कल जस्ट प्रीवियस डे यानी कि प्रीवियस जो Lecture था उसमें कंप्लीट हुआ है। आज हमें एक नया चैप्टर और एक फ्रेश चैप्टर आपके लिए शुरुआत करना है दोस्तों, जिसका नाम है चैप्टर नंबर 4 Geometric Construction. बहुत ही डिमांडिंग चैप्टर है, बहुत ही बेहतरीन और ईजी चैप्टर है देखा जाए तो। और आ, बहुत सारे लोग का मानना यह है, जो बड़े-बड़े लाइक टीचर्स होते हैं उनका मानना यह है दोस्तों कि आ, हमेशा से बोलते हैं कि अगर आपको सिर्फ पास होके जाना है, ठीक है ना, ये मैं हमेशा नहीं बोलता हूँ क्योंकि मेरा मानना ये नहीं कि आप सिर्फ पास होने के लिए देखो, बट नॉर्मली कि ऐसा बोलते हैं वो लोग कि सिर्फ पास होके जाना है ना तो ये चैप्टर जरूर करना, क्योंकि ये ऐसा चैप्टर है जो आपको एटलीस्ट अच्छे मार्क्स देके जाएंगे, क्योंकि इसके ऊपर जो भी क्वेश्चंस पूछते हैं वो आप इजीली उसको सॉल्व करके दिखाओगे। तो ये चैप्टर बहुत इंपॉर्टेंट है और जिन लोगों को भी अच्छे मार्क्स स्कोर करने हैं, मेरा मानना ये है कि जिन लोगों को अच्छे मार्क्स स्कोर करने हैं तो ये चैप्टर बिल्कुल स्किप मत करना, क्योंकि ये इतना अच्छा चैप्टर है कि इसमें फुल मार्क्स मिलने के चांसेस है। जो भी क्वेश्चन आएंगे, 2 से 3 क्वेश्चन आते हैं और इसमें फुल मार्क्स मिलने के चांसेस है। तो पहला Lecture है आज और हम बात करने वाले एक टॉपिक जिसका नाम है construction of similar triangles, you can say, ठीक है। तो पहले जो टॉपिक है उसका नाम बता दूं और क्या हो करना है हमें इस चीज को मैं बता देता हूं, फिर सीधा सीधा प्रैक्टिस सेट की तरफ लेके चलूंगा आपको, जिसका नाम है प्रैक्टिस सेट नंबर 4.1, ठीक है। तो हेडिंग डाल देते हैं, क्या बोला मैंने, construction of similar triangle, construction of similar triangles. किस प्रकार हम लोग दो ट्रायंगल या फिर दो से ज्यादा भी होते हैं, लेकिन नॉर्मली आपको दो ही पूछता है, ठीक है। तो दो ट्रायंगल अगर सिमिलर है तो किस प्रकार हम लोग ड्रॉ कर सकते हैं उसको और किस प्रकार उनकी प्रॉपर्टीज होती है। सबसे पहली बात, अगर कोई दो ट्रायंगल है, लेट सपोज एक ट्रायंगल है जिसका मैं नाम लेता हूं लेट सपोज एबीसी, और एक और ट्रायंगल है समझ लो, और इसका नाम मैं लिखता हूं यहां पे समझ लो एक्स वाई जेड। ये दोनों ट्रायंगल क्या होंगे समझ लो सिमिलर होंगे। तो हम लोग उसको कैसे लिखेंगे, that is triangle A B C is similar to triangle X Y Z. और ये चीज आपने चैप्टर नंबर 1 में भी सीखा होगा जरूर से, अगर आपने हमारा वीडियोस ध्यान से देखा होगा तो शायद 9th में था कि 10th में था, आप वो चीज एक बार चेक कर लेना। तो ये सिमिलैरिटी का कंसेप्ट था, चैप्टर नंबर 10th में भी था, सॉरी चैप्टर नंबर 1 में, 10th standard में भी था ये चीज, ठीक है। तो सिमिलैरिटी जो क्या होती है, सिमिलैरिटीज यानी कि कहीं ना कहीं ये दोनों जो ट्रायंगल्स है ये एक दूसरे के सेम है, समांतर है, हिंदी में समांतर बोलते हैं उसको। तो सेम है इसका मतलब क्या होगा कि कुछ ना कुछ फंडा तो जरूर होगा। तो सेम जब होते हैं तो ये जो साइड होगा वो ये साइड से सेम होगा, ये साइड ये साइड से सेम होगा, और ये साइड जो होगा वो ये साइड से सेम होगा। तो इन शॉर्ट हम लोग कैसे लिखेंगे कि ए बी जो होगा वो अपॉन हो जाएगा ये वाले से, यानी कि एक्स वाई से, फिर ये इक्वल हो जाएगा बी सी से अपॉन वाई जेड से, ठीक है। और तीसरा क्या होता है, ए बी हो गया, बी सी हो गया, तीसरा है ए सी, तो ये ए सी अपॉन क्या हो जाएगा इसका एक्स जेड, यानी कि ये तीनों के तीनों आपस में सिमिलर हो जाएंगे। और इस चीज, ये चीज सिमिलर क्यों हुए, क्योंकि एक प्रॉपर्टी है हमारा, that is corresponding sides of similar triangle, C S S T, corresponding sides of similar triangle, C S S T हम लोग शॉर्टकट में लिखते हैं कि कभी भी दो ट्रायंगल अगर सिमिलर होते हैं तो हम लोग इस प्रकार उसके साइड का रेशियो बना सकते हैं। और कभी-कभी तो ऐसा होता है कि उसके वर्टेक्स भी सेम होते हैं, यानी कि समझ लो कि, अ, एक ट्रायंगल जो होता है और दूसरे ट्रायंगल का जो वर्टेक्स होता है सेम होता है, तो उस प्रकार कैसे डायग्राम बनेगा उसका, तो आपका डायग्राम बनेगा समझ लो इस प्रकार कुछ रहेगा। तो समझ लो एक ट्रायंगल है एक्स वाई जेड, ठीक है, और, और एक ट्रायंगल है जिसका नाम है पी वाई डब्ल्यू, ठीक है। तो ये हो गया बड़ा वाला एक्स वाई जेड और छोटा वाला उसके अंदर ही है पी वाई डब्ल्यू। तो इसमें क्या हो रहा है कि ये जो वाई है ना, ये दोनों में सेम है, तो जब दोनों में सेम होता है तो इस प्रकार का सिमिलैरिटी वाला डायग्राम बनता है। तो वो कैसे बनाना है, क्या बनाना है, ये दोनों ट्रायंगल अलग से रहेंगे तो अलग से तो आप इजीली बना पाओगे, वो मैं आपको बता दूंगा। तो दो टाइप के क्वेश्चन कराने वाला हूँ प्रैक्टिस सेट में, जिसका नाम है प्रैक्टिस सेट नंबर 4.1। तो 4.1 में पहला एग्जाम्पल जो कि इस टाइप का ट्रायंगल्स उसमें ड्रॉ करके पता चलेगा, और दूसरा क्वेश्चन कराऊंगा जिसमें इस टाइप का डायग्राम आपको बनाऊंगा, ठीक है। तो दो ही क्वेश्चन कराने वाला हूं आज के दिन में, क्योंकि थर्ड एंड फोर्थ एग्जांपल आपके लिए होमवर्क हो जाएगा, जो कि इसी तरीके के रहेंगे तो आप सॉल्व कर सकते हो, ठीक है। तो चलते हैं सीधा सीधा प्रैक्टिस सेट की तरफ, जिसका नाम है प्रैक्टिस सेट नंबर 4.1। इस चैप्टर का पहला प्रैक्टिस सेट, बहुत ही मजा आएगा करने में। दो ही क्वेश्चन कराऊंगा, छोटा सा वीडियो होगा, ध्यान से देखना, बहुत ही हेल्पफुल होगा और आपको ये चीज समझ में आ जाएगा। तो बचे हुए एग्जाम्पल्स भी आपको अच्छे से करने आएगा और आप अच्छे से कर पाओगे और मजा भी आएगा आपको करने में। तो चलो इसको रफ कर लेते हैं सबसे पहले, फिर सीधा हेडिंग डालेंगे हमारा प्रैक्टिस सेट क्यों, ठीक है। उम्मीद करता हूं दोस्तों कि ये चीज आप लोग को समझ में आ गया होगा कि क्या-क्या प्रॉपर्टीज होती है सिमिलर ट्रायंगल की। जो आपने पहले पढ़ा था वही सब है, बस इसको हम लोग को ड्रॉ करना सीखना है अभी और कुछ नहीं, ठीक है, क्योंकि कंस्ट्रक्शन का चैप्टर है, इसमें ड्रॉ करना है। और एक और चीज बता दूं, कंस्ट्रक्शन चैप्टर है तो आपके पास अपना हथियार होना चाहिए। हथियार मतलब क्या दोस्तों, ये वाला नहीं, तो हथियार आपके पास होना चाहिए कौन सा, आपका, अ, पेंसिल, आपके पास स्केल होना चाहिए, आपके पास कंपास यानी कि राउंडर होना चाहिए आपके पास, और साथ ही में, अ, आपके पास, अ, प्रोट्रैक्टर होना चाहिए एंगल्स को मेजर करने के लिए यूजफुल हो सकता है। तो ये सभी चीज ध्यान में रखो, आपके पास होना चाहिए तभी आप कर पाओगे, ठीक है। तो हेडिंग डाल देते हैं सबसे पहले, और आपको पता है हम हेडिंग डालते हैं ब्लू से नहीं, हम डालते हैं किससे, हम डालते हैं रेड वाले से, ठीक है। तो रेड वाले से डालते हैं। चलो क्या नाम है, प्रैक्टिस सेट नंबर, क्या नाम है, कितना है यार, 4.1, 4.1, ठीक है, डाल दिया। चलो क्वेश्चन नंबर 1, हेडिंग डाल देते हैं। क्वेश्चन नंबर 1 क्या दिया हुआ है, पहला क्वेश्चन, पहला क्वेश्चन इस प्रकार है, यहाँ पे बोला एक ट्रायंगल है जिसका नाम है ट्रायंगल एबीसी, जो सिमिलर है ट्रायंगल एलएमएन से, यानी कि यहाँ पे क्लियर कट उन्होंने बोल के रखा है कि एक ट्रायंगल जिसका नाम है एबीसी वो सिमिलर है यहाँ पे दूसरे ट्रायंगल जिसका नाम है एलएमएन, ठीक है। ये दोनों ट्रायंगल क्या हो गए, आपस में सिमिलर हो गए, तो सिमिलर हो जाएंगे तो corresponding sides of similar triangle हम लोग यूज करेंगे बेटा, तो हम करेंगे, कोई बात नहीं। तो ये चीज दिया हुआ है हमें गिवन, लिख दो इसको, ये चीज गिवन है हमें, ठीक है ना। क्वेश्चन इस प्रकार बोला है कि ये ट्रायंगल है हमें दिया हुआ है और एक ट्रायंगल जो है एबीसी नाम का, ठीक है, वो लिख लो सबसे पहले कि ये जो ट्रायंगल है एबीसी में ठीक है ना, इन इन ट्रायंगल एबीसी में यहाँ पे ना कुछ वैल्यूज उन्होंने देके रखा हुआ है, जैसे कि एबी का वैल्यू है 5.5 सेंटीमीटर, ये दिया हुआ है, तो ये लिख लेते हैं हम लोग। एबी 5.5 दिया हुआ है, उसके बाद बीसी 6 दिया हुआ है, तो बीसी जो है वो 6 दिया हुआ है, 6 सेंटीमीटर है, ये सभी चीज सेंटीमीटर में ध्यान में रखना, 6 सेंटीमीटर दिया। और तीसरा एसी दिया हुआ है, एसी का जो वैल्यू है उन्होंने दे रखा है जो कि है 4.5 सेंटीमीटर, ठीक है, ये भी उन्होंने देके रखा है। चलो ठीक है, कंस्ट्रक्ट करने बोला है हम लोग को, क्या कंस्ट्रक्ट ट्रायंगल एबीसी और एलएमएन जो है वो आपको बना के दिखाना है, तो बना के दिखा देंगे, कोई बात नहीं। लेकिन एक चीज और बोला है उन्होंने कि बीसी अपॉन एमएन जो है, एक और वैल्यू दिया हुआ है, बीसी अपॉन एमएन जो है इसका वैल्यू रेशियो में दिया हुआ है उन्होंने, अनुपात जिसको बोलते हैं, रेशियो का मतलब होता है हिंदी में, जो हिंदी मीडियम वाले हैं बहुत कम होंगे शायद, मेरे को लगता नहीं है कुछ होंगे, बट मैं मेनली तो मैं इंग्लिश मीडियम के लिए बनाता हूँ, लेकिन ये हिंदी मीडियम वाले भी वीडियोस हमारा देख सकते हैं, क्योंकि नॉर्मली मैं सब चीज़ हिंदी में बोलता हूँ जानबूझ के, ताकि हर एक लोगों को यहाँ पे समझ में आ जाए, ठीक है। तो फाइव अपॉन फोर, तो दिस इज गिवन, ठीक है। अब इसको सॉल्व कैसे करना है, सबसे पहली बात दोस्तों यहाँ पे समझने वाली ये है कि जब हमें बोल के रखा है कि ये दोनों ट्रायंगल सिमिलर है, तो ऑटोमेटिकली एक फंडा अभी अभी हमने सीखा था क्या, कि ये दोनों के जो रेशियोज आएंगे वो सिमिलर हो जाएंगे, इक्वल हो जाएंगे। जैसे कि एबीसी है, ये एलएमएन है, तो एबीसी के लिए ये एबी अपॉन एलएम हो जाएगा। देखो पहला दूसरा एबी अपॉन एलएम, ठीक है, देखो मार्कर गिर गया नीचे, उठा लेते हैं, कोई बात नहीं, हाँ ठीक है। तो ये एबी अपॉन एलएम लिख दिया इज इक्वल टू, उसके बाद क्या है बीसी है, तो ये बीसी अपॉन इसके लिए एमएन हो जाएगा, एमएन इज इक्वल टू, तीसरा क्या है ए और सी, यानी कि एसी अपॉन एल और एन, ये हो गया, तीनों लिख दिया, ये तीनों इक्वल है आपस में, क्यों होंगे, Corresponding sides of similar triangle, जब दो ट्रायंगल जब सिमिलर होते हैं तो ये चीज हम लोग लिख सकते हैं, ठीक है, लिख दिया मैंने। अब इसके बाद क्या कर सकते हो, एक चीज हमें दिया हुआ है, क्या दिया है देखो, बीसी अपॉन एमएन जो है पांच बटे चार देके रखा है, बीसी अपॉन एमएन जो है फाइव अपॉन फोर देके रखा है, तो ये रहा बीसी अपॉन एमएन, यानी कि इसके जगह पे हम लोग लिख सकते हैं कि बीसी अपॉन जो एमएन है वो फाइव अपॉन फोर है, तो हम लोग एक चीज लिख सकते हैं ना, देयरफॉर जब BC upon MN five by four है तो सबके सब सेम है ना, बीसी से इक्वल है ना, तो ये पूरे के पूरे फाइव बाई फोर हो जाएंगे, यानी कि इन शॉर्ट में कैसे लिख सकता हूं, therefore A B upon L M, यानी कि पूरा का पूरा A B upon L M upon B C upon M N is equal to A C upon L M, ये तीनों के तीनों हो जाएंगे फाइव बाई फोर के बराबर, तीनों के तीनों इक्वल हो जाएंगे फाइव बाई फोर के बराबर, बराबर है। अब एक और चीज हमें देके रखा है कि कुछ वैल्यूज देके रखे हैं, ए बी का, बी सी का और ए सी का वैल्यू हमें देके रखा है, तो जो जो वैल्यूज देके रखा है वो डाल दो। ए बी की जगह पे 5.5 लिख सकते हैं, तो 5.5 अपॉन एल एम हो जाएगा is equal to B C का वैल्यू दे रखा है 6, तो 6 अपॉन हो जाएगा M N is equal to A C का वैल्यू देके रखा है उन्होंने 4.5 upon L N is equal to five upon four. समझ में आया इतना? अब मैं क्या करूंगा, दो दो को उठाऊंगा जोड़ी में, दो दो को मतलब एक ये उठाओ और एक ये वाला वैल्यू उठाओ, तो इसमें क्या मिलेगा, जो जो यहाँ पे अननोन वैल्यू है वो मिल जाएंगे। कैसे मिलेंगे देखो ध्यान से देखना, ठीक है।
ये five by five point five upon L M उठाओ, five point five upon L M को मैंने उठाया, इज इक्वल टू ये पूरा जो है इक्वल टू यही है, ये भी इक्वल टू ये है, ये भी इक्वल टू ये है और ये भी इक्वल टू ये है, यानी ये पूरा is equal to five by four लिख सकता हूं मैं, यस लिख सकता हूं। तो एल एम का वैल्यू यहां से मिल जाएगा, देयरफॉर एल एम जो होगा वो क्या हो जाएगा, five point four multiply by four divide by five. समझ में आ रहा है ना क्या किया मैंने, ये वाला इसके साथ मल्टीप्लाई होएगा और ये नीचे आ जाएगा, तो L M is equal to five point five multiply by four divide by five हो गया। तो कितना आ जाएगा एल एम का वैल्यू, निकाल के रखा हुआ है हमने, कैलकुलेट करना है। 5.5 को 4 से मल्टीप्लाई करोगे तो लगभग कितना आ जाता है, ट्वेंटी टू आ जाता है शायद, ठीक है। ट्वेंटी टू अपॉइंट फोर कर दोगे तो आपका आंसर आ जाएगा। एल एम का वैल्यू मैंने निकाल के रखा है 4.4 आ रहा है, ठीक है। एल एम का वैल्यू आ रहा है 4.4 सेंटीमीटर। ये पहला मिला। देखो आप कंफ्यूज मत हो ना कि ये निकालने बोला था, कहीं नहीं बोला है निकालने, ये क्यों निकाल रहे हो बताऊंगा, ध्यान से देखो क्यों निकाल रहे हैं, ध्यान से देखो, सब समझ में आ जाएगा। एल एम निकाल लिया आपने, एक निकाल लिया, अब एम एन की बारी है, तो एम एन की बारी है तो ये वाला उठाओ, क्या नाम है, six upon M N is equal to क्या है ये फाइव बाई फोर, ये उठा लिया, ठीक है। तो अगेन सेम उसी प्रकार एम एन जो है, अगर आपको एम एन निकालना है तो ये छः और चार मल्टीप्लाई हो जाएंगे आपस में और पाँच नीचे आ जाएगा, six multiply by four divide by five, तो देयरफॉर एम एन जो है निकल जाएगा यहाँ से, कितना आएगा, M N is equal to six four जो twenty four divide by five, twenty four upon five करोगे तो फोर पॉइंट एट आ रहा है, ठीक है। तो फोर पॉइंट एट सेंटीमीटर, ये आपने दूसरा वैल्यू निकाल लिया, हो गया दो। अब तीसरा बचा है यहाँ पे एल एन वाला, तो इसको भी उठा लो, four point five divide by L N है इज इक्वल टू है फाइव अपॉन फोर, इसको भी सॉल्व कर लेते हैं, क्या हो जाएगा एल एन का value, L N is equal to four point five multiply by four divide by five. अब सॉल्व कर लेते हैं इसको, क्या हो जाएगा, four point five multiply by four is nothing but लगभग आ जाएगा आपका फोर फोर सिक्सटीन हो जाएगा और दो अठारह, तो अठारह बटे पाँच कितना हो जाता है, लगभग साढ़े तीन हो जाता है, थ्री पॉइंट सिक्स हो जाता है, सॉरी, ठीक है। तो एल एन का वैल्यू भी आ गया जो कि मैंने निकाल के रखा हुआ है थ्री पॉइंट सिक्स सेंटीमीटर। तो आपने ये तीनों का निकाल लिया, क्या करेंगे निकाल के, क्या करेंगे, सवाल उठता है ना, ठीक है। तो ये क्यों निकाला, ध्यान से देखो, एक ट्रायंगल है जिसका नाम है एबीसी, तो एबीसी में साइड कौन कौन से हैं, एबी है, बीसी है, एसी है। तो आप तीनों का वैल्यू पता है ना आपको, एबी का 5.5 पता है, बीसी का 6 पता है और एसी का 4.5 पता है। तो आप जो है ये ट्रायंगल एबीसी जो कि आपको पूछा है ना, कंस्ट्रक्ट करने क्या बोला है क्वेश्चन में, क्या बोला है, draw construct triangle ABC and LMN, यानी दोनों ट्रायंगल को आपको ड्रॉ करना है इन शॉर्ट। तो दो ट्रायंगल ड्रॉ करने के लिए आपको तीनों का साइड पता होना चाहिए ना। तो एक ट्रायंगल एबीसी का तो साइड पता है जो कि दिया हुआ था, लेकिन दूसरा जो एलएमएन था उसका नहीं पता, तो, तो आपने सब साइड निकाल लिया, आपने एलएम भी निकाल लिया, आपने एमएन भी निकाल लिया और एलएन भी निकाल लिया, तो तीनों के तीनों साइड आपने निकाल लिया। तो अब हम ड्रॉ करेंगे हमारा ट्रायंगल को आवर मेथड ऑफ कंस्ट्रक्शन से। तो आपको क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले हम क्या करेंगे, इस चीज को मैं रफ कर लेता हूं फिलहाल में, स्पेस खत्म हो गया। इसको आप क्या करो, दो सेकंड का टाइम दे रहा हूं, फटाफट से लिख लो, वीडियो को पॉज करना और लिख लेना।
ओके, या तो वीडियो को आप स्क्रीनशॉट ले सकते हो, आपको दिख जाएगा, बाद में आप नोट डाउन कर लेना अपने नोटबुक में। नोटबुक जरूर से मेंटेन करना दोस्तों, जो भी मैं पढ़ाता हूँ आपको, तो वो चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है। तो सबसे पहले क्या करें हम लोग, इसको मिटा देता हूँ, इतना मिटा देता हूँ, ठीक है ना, इतना मिटा देता हूँ, स्पेस काम आ जाएगा। देखो करना क्या है, आपने लिख लिया है ना, कोई टेंशन वाली बात नहीं है, मैंने मिटा दिया ये चीज़, ठीक है। अब करना क्या है, दो ट्रायंगल को ड्रॉ करना है। तो वैल्यू क्या क्या है हमारे पास, ए बी का वैल्यू 5.5 है, बी सी का 6 है, ए सी का 4.5 है। तो पहले क्या करूंगा मैं, ए बी सी ड्रॉ करूंगा। ए बी सी ड्रॉ करने के लिए बेस चाहिए, तो बेस के लिए एक लाइन खींच दो, समझ लो मैंने ले लिया बेस के लिए लाइन, और इसका नाम मैंने दे दिया बी सी, ठीक है, बी सी। तो बी सी कितना है, 6 है, तो 6 ड्रॉ कर लिया। 6 सेंटीमीटर का आप स्ट्रेट लाइन ड्रॉ कर लेना पेंसिल से और स्केल से, 6 सेंटीमीटर का स्ट्रेट लाइन ड्रॉ कर लोगे। उसके बाद ऊपर कहीं पे ए आएगा, क्योंकि बीसी तो है, ए आएगा तभी तो एबीसी बनेगा ना। इतना तो आप सीख चुके हो दोस्तों, बहुत बार ड्रॉ कर लिया नाइन्थ में एट्थ में, कि आपको रफ फिगर ड्रॉ करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। रफ फिगर आप ड्रॉ कर लेना चाहिए तो ऐसा रफ फिगर ड्रॉ कर लो, A B C draw, draw कर लेना और आपको आइडिया मिल जाएगा क्या करना है। तो ए बी सी हो गया, बी सी का वैल्यू है 6, ए बी का वैल्यू है फाइव, फाइव पॉइंट फाइव और ए सी का वैल्यू है 4.5। तो ये रफ फिगर का आइडिया है हमारे पास, यही रफ फिगर के हेल्प से करेंगे। तो सबसे पहले बी सी ड्रॉ करना था, तो बी सी ड्रॉ कर लिया 6 का, रफ फिगर ड्रॉ कर लेना, क्या पता कोई चेक करने वाला ऐसा मिल गया आपको कि मार्क्स काट ले, तो इससे अच्छा आप ड्रॉ कर लेना, ठीक है, सेफ रहेगा आप। बीसी ड्रॉ कर लिया 6, अब आपको ए ड्रॉ करना है, तो बी से ए 5.5 है। आपका कंपास होता है ना, कंपास, उसमें पेंसिल डालते हो, घुमाते हो, राउंडर जिसको बोलते हैं, उसको स्केल से माप के 5.5 ले लेना, 5.5 का डिस्टेंस ले लेना, यहाँ पे रखना बी पॉइंट पर कट मार देना, यहाँ पे एक आर्क बनेगा 5.5 का। वैसे ही 4.5 लेना सी पॉइंट से, 4.5 ले लेना, इसमें पहले 5.5 लिया, ठीक है, इधर का मारने के लिए 5.5 लिया, इधर का मारने के लिए 4.5 है ना, तो 4.5 ले लो, यहाँ पे रखो, कट मार दो, एक पॉइंट मिल जाएगा, ये पॉइंट से दोनों को कनेक्ट कर दो, यहाँ से ऐसा, यहाँ से ऐसा, ठीक है। इसको तो पोलियो मार गया, <laughs> ठीक है, ठीक है, मैंने ऐसा बना दिया कि इसको पोलियो हो गया, तो इसको थोड़ा सा और अच्छे से बना देता हूँ। आप लोग स्केल से ड्रॉ करना तो आपका अच्छे से बनेगा। इसका नाम दे दो ए, तो ये बन गया आपका ट्रायंगल एबीसी नाम का, ठीक है। उसी प्रकार आपको एल एम एन बनाना है, तो इसको मिटा दो और एक और ट्रायंगल रफ फिगर में बना देना ऐसे ही, क्या नाम है, L M N, L M N. तो एम एन कितना है, 4.8 इधर ड्रॉ करोगे, एल एम कितना है, ये वाला 4.4 दिया है, एल एन कितना है 3.6 से ड्रॉ कर लेंगे। सबसे पहले क्या बनाएंगे, एम एन, तो इधर एम एन ड्रॉ कर लो, ये एम हो जाएगा, ये आपका एन हो जाएगा, कितना है 4.8 सेंटीमीटर का स्ट्रेट लाइन खींच के ड्रॉ कर देना, बन जाएगा आपका। ओके, उसके बाद एम से लेके एल के बीच में 4.4 है, राउंडर लेना 4.4 का, यहां से एक आर्क मार लेना, यहां से आपको एन से 3.6 का आर्क मार दोगे, यहाँ पे पॉइंट मिल जाएगा, ड्रॉ, ड्रॉ कर देना इसको और ये पॉइंट को एल नाम दे देना, बन गया आपका ट्रायंगल एल एम एन। और ये आपका बन गया दोनों ट्रायंगल जो आपको कंस्ट्रक्ट करना था। This is the triangle ABC, this is the triangle L M N. जो वैल्यूज रहेंगे वो डाल देना यहाँ पे, ठीक है, जो वैल्यूज रहेंगे वो डाल देना, मैंने लिखा नहीं है। और ये था हमारे क्वेश्चन नंबर 1 का आंसर। कितना सिंपल है आप ही बताओ, थोड़ा सा टाइम लगेगा क्योंकि आपको थोड़ा सा सॉल्व भी करना है, थोड़ा सा ड्रॉ भी करना है, दोनों चीज करना है, तो टाइम जरूर से लगेगा, लेकिन दोस्तों ये मार्क्स आपको देके जाएगा, इतनी गारंटी है। बहुत सारी चीजें आपको ऐसे पूछ लेते हैं जो आपको नहीं आता है करने के लिए, लेकिन मैं आपको बोलता हूं दोस्तों कि ये चैप्टर में जितने भी क्वेश्चन है ये बहुत ईजी है और ध्यान लगाओगे थोड़े बड़े हो सकते हैं लेकिन ईजी बहुत है, तो आप कर पाओगे और अच्छे मार्क्स स्कोर कर पाओगे, ठीक है। तो ये हो गया हमारा पहला क्वेश्चन। एक और क्वेश्चन जैसे मैंने प्रॉमिस किया था दो क्वेश्चन कराऊंगा, तो ये हो गया पहला टाइप का, यानी कि दो अलग अलग ट्रायंगल्स जब दिए होते हैं तो आप किस प्रकार ड्रॉ करेंगे जिसके वर्टेक्स सेम नहीं होते। तो इसके वर्टेक्स अलग अलग थे, दोनों ही अलग अलग ट्रायंगल थे तो आपने ड्रॉ कर लिया। अब क्वेश्चन नंबर टू कराऊंगा जिसमें एक ऐसा है कि आपका एक वर्टेक्स सेम होगा, यानी कि एक ट्रायंगल के अंदर एक और ट्रायंगल आ जाएगा, जैसे मैंने आपको बताया था ना स्टार्टिंग में, उस प्रकार का, ठीक है। तो इसको करवाते हैं आपके लिए क्वेश्चन नंबर टू। इसको रफ कर लूं, ठीक है, फटाफट से चलते हैं क्वेश्चन नंबर टू की तरफ, मिटा देते हैं पहले इसको, ठीक है। उम्मीद कर रहा हूं दोस्तों कि आपको ये चीज बहुत ही ईजीली समझ में आ रहा होगा। ध्यान से बस बने रहो आप हमारे साथ, देखते रहो, हर एक चीज आपको यहां से क्लियर होते जाएगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर टू आज के लिए हमारा आखिरी क्वेश्चन इस लेक्चर के लिए, क्योंकि इसके बाद थर्ड और फोर्थ एग्जाम्पल तो है, ये प्रैक्टिस सेट में और दो एग्जाम्पल बचे हुए ना, चार एग्जाम्पल है इसमें, तो लेकिन मैं दो ही कराने वाला हूँ, आपको दो होमवर्क दूंगा। तो क्वेश्चन इस प्रकार बोला है कि ट्रायंगल पी क्यू आर और एल टी आर बोल के रखा है, triangle P Q R is similar to triangle L T R, ये उन्होंने बोल दिया। अब दोस्तों सवाल ये है, सवाल ये है ना कि यार ये अलग अलग ट्रायंगल बनेंगे कि सेम ट्रायंगल में आएंगे, ये बहुत ज्यादा लोगों को कंफ्यूजन होता है। आपको याद रखना है दोनों के अल्फाबेट्स को देखो, ये पी क्यू आर है, ये एल टी आर है, यानी कि ये जो आर है ये दोनों में आ रहा है, यानी कि इसका वर्टेक्स सेम है, ये चीज ध्यान में रखना, दोनों का वर्टेक्स जो है वो सेम है। वर्टेक्स जब सेम होता है तो ऑटोमेटिकली एक ट्रायंगल जब बनेगा तो उसके अंदर एक और ट्रायंगल बन जाएगा इस प्रकार से। तो ऐसा कुछ डायग्राम बनेगा आपका, वो समझ जाना, ठीक है। या फिर इस तरह, या फिर इस तरह भी बन सकता है, जरूरी नहीं है सिर्फ इस साइड से, इस तरह इस साइड से भी बन सकता है, उल्टा भी बन सकता है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो हमें बात पता तो है नहीं कैसे बनेगा, तो स्टार्ट करते हैं, ऑटोमेटिकली हर चीज समझ में आ जाएगा। तो चलते हैं प्रॉब्लम की तरफ। क्या क्वेश्चन है, एक ट्रायंगल दिया हुआ है और इसमें बाकी का जो दूसरा ट्रायंगल है पी क्यू आर का, इसका वैल्यू दिया हुआ है हमें। In triangle P Q R जो है इसका वैल्यू हमें दिया हुआ है, क्या क्या दिया हुआ है लिख लेते हैं हम लोग। पी क्यू फोर पॉइंट टू दिया हुआ है, ठीक है, चलो पी क्यू फोर पॉइंट टू है। दूसरा चीज क्या दिया हुआ है यहाँ पे, Q R five point four है, क्यू आर जो है वो फाइव पॉइंट फोर दिया हुआ है, और एक और दिया हुआ है तीसरा जिसका नाम है पी आर, ठीक है ना, पी आर नीचे लिख देता हूँ, ठीक है, पी आर, ठीक है, पी आर दिया हुआ है फोर पॉइंट एट। ये तीन चीज आपको दिया हुआ है। क्वेश्चन आपको अगेन पूछा है कि ये दोनों ट्रायंगल को कंस्ट्रक्ट करके दिखाओ, कंस्ट्रक्ट द ट्रायंगल दोनों इतना, और एक कंडीशन दिया हुआ है कि पी क्यू जो है, P Q upon L T, P Q upon L T जो है वो तीन बटे चार ऐसा दिया हुआ है उन्होंने, ठीक है। P Q upon L T जो है वो कितना है, तीन बटे चार है। तो सबसे पहली बात एक चीज आपको समझेगा कि ये दोनों ट्रायंगल में एक एंगल जो है वो कॉमन है, तो हम लोग इस हिसाब से क्या बोल सकते हैं कि जो मेरा एंगल होगा ये ट्रायंगल के अंदर, ठीक है ना, ऐसा लिखता हूं मैं, in triangle P Q R and triangle L T R, ये दोनों ट्रायंगल में आप देखोगे तो एंगल जो है मेरा पी आर क्यू, यानी कि आर वाला एंगल जो क्या हो जाएगा, सिमिलर हो जाएगा, कॉन्ग्रुएंट बोल लो, सिमिलर बोल लो, एक ही बात है, ठीक है। ऐसा नहीं ड्रॉ करते हैं, ऐसा करते हैं, ठीक है, कॉन्ग्रुएंट, ठीक है। तो ये हो गया कॉन्ग्रुएंट या फिर सिमिलर भी बोल सकते हो। तो angle P R Q, angle की बात करो, ये ट्रायंगल है, ये एंगल है, तो angle P R Q similar हो जाएगा किससे, एंगल एल आर टी से, समझ में आ रहा है। ये दोनों आर वाले ट्रायंगल एंगल को मैंने क्या बताया, कॉन्ग्रुएंट बताया। तो ये क्यों होता है, क्योंकि corresponding angle of similar triangle, ठीक है ना, सेम है, corresponding angle of similar triangle. अब इसमें एक चीज हमें पता चल गया कि जो एंगल आर है वो क्या है, एक वर्टेक्स है। वर्टेक्स यानी कि सिमिलर वर्टेक्स बोल सकते हो, सिमिलर है। एंगल आर क्या है, सिमिलर वर्टेक्स है, ये चीज हमें समझ में आ रहा है। और एक और चीज अगर हम कंसिडर करें, ये तो पता है ना कि ये दोनों ट्रायंगल क्या है, सिमिलर है। तो जब ये दोनों ट्रायंगल सिमिलर होते हैं तो हमारा एक और फंडा बनता है कि ये हमारा जो साइड्स होते हैं P Q upon L T is equal to Q R upon T R is equal to P R upon L R. कैसे आया? सेम, जब भी, भी कोई दो ट्रायंगल सिमिलर होते हैं, पी क्यू हो गया, देखो पहला दूसरा पी क्यू अपॉन इसका पहला दूसरा एल टी, तो P Q upon L T, वैसे ही दूसरा तीसरा Q R upon T R, Q R upon T R, वैसे ही पहला तीसरा P R upon L R, P R upon L R. समझ में आया? ये तीनों कॉमन है। और एक चीज हमें दिया हुआ है कि P Q upon L T जो है, P Q upon L T जो है तीन बटे चार है, तो P Q upon L T जब तीन बटे चार है और ये तीनों आपस में इक्वल है, यानी कि ये टोटल तीन बटे चार हो जाएंगे। समझ में आ रहा है? ये तीनों के तीनों तीन बटे चार हो जाएंगे। अब एक चीज हमें है कि हमें पी क्यू आर का वैल्यू दिया हुआ है, कितना दिया हुआ है? पी क्यू आर का वैल्यू कहां गया? हाँ, पी क्यू, क्यू आर और P R. P Q R का जो वैल्यू है दिया हुआ है, तो हम क्या करेंगे, ट्रायंगल को ड्रॉ करेंगे पी क्यू आर नाम का। तो पी क्यू आर नाम का ट्रायंगल ड्रॉ करते हैं सबसे पहले। चलो, तो ये हो गया क्यू आर। सबसे पहले क्यू आर ड्रॉ करेंगे, नीचे बेस वही होगा ना, बेस क्यू आर कितना है 5.4, तो यहाँ पे 5.4 नाम का क्यू आर मैंने ड्रॉ कर लिया। ठीक है, समझ में आ रहा है दोस्तों मैं क्या बता रहा हूं। अब दूसरा चीज ये है कि पी क्यू का वैल्यू 4.2 दिया हुआ है, यानी कि जो पी बनेगा ये क्यू से 4.2 दूरी पे रहेगा, तो राउंडर ले लो, यहां से 4.2 का एक मार्किंग कर लो। ठीक है, कर लिया। फिर आपका जो पी आर है 4.8 है, यानी कि यानी कि आर से लेके पी तक का कुछ आएगा, इस तरह से मार्किंग 4.8 का मार्क कर लिया, एक पॉइंट आपको मिल जाएगा यहां से, इसको आप ड्रॉ कर लो, इस प्रकार से आपने ड्रॉ कर लिया। ठीक है, तो ये क्या बन जाएगा, पी क्यू आर आपका बन गया। ठीक है, अब पी क्यू आर आपका बन गया। अब लेकिन ये चीज खत्म नहीं हुआ है, आपको क्या ड्रॉ करना है, एल टी आर भी ड्रॉ करना है। तो एल टी आर ड्रॉ करने के लिए अब क्या होगा, क्योंकि इसमें जो फंडा है, ठीक है ना, इसमें जो फंडा है दोस्तों ये क्या है, बहुत ही डिफरेंट है, बहुत ही डिफरेंट ये है क्योंकि आपको आर बनाना है। तो देखो इसमें मैं आपको थोड़ा सा करेक्शन बताऊंगा, ठीक है ना, ये आप चीज इग्नोर कर देना, ठीक है। आप इस तरह से ड्रॉ कर सकते हो, लेकिन इसमें क्या होगा, वर्टेक्स सिमिलर नहीं आएगा, ठीक है। एक चीज थोड़ा सा करेक्शन मैं करना चाहूंगा, माफी मांगना चाहूंगा उस चीज के लिए। आप अगर देखो यहाँ पे, तो आप सबसे पहले क्या करो, एक ऐसा डायग्राम बनाओ जिसमें आपका आर जो है वो कॉमन बने, क्योंकि देखो हम लोग को डायग्राम किस प्रकार बनाना होता है, रफली, रफ फिगर की बात करूं तो आपका रफ में इस प्रकार बनेगा, रफ में इस प्रकार बनेगा। तो ये रफ मैं आपको ऊपर बना के दिखाता हूं, समझ लो ये मेरा रफ फिगर है, इधर बनाता हूं, ठीक है, ये आपको शायद नजर आएगा यहाँ पे, ठीक है। समझ लो इस प्रकार का मेरा ट्रायंगल रहेगा और उसके अंदर एक और ट्रायंगल रहेगा, ये आपका रहेगा बड़ा वाला L T, sorry L T R, इधर लिखता हूं एल, ये दिस इज टी और दिस इज आर, और ये रहेगा पी क्यू आर, समझ में आ रहा है। तो ये पी क्यू आर और ये एल टी आर, देखो अब बन रहा है, तो इसमें आर कॉमन हो गया ना, ये एल आर टी के लिए भी हो गया, ये पी आर क्यू के लिए भी हो गया। अब इस तरह आपको बनाना है। तो सबसे पहले आप क्या बनाओगे, Q R, Q R draw करो, क्यू आर ड्रॉ कर लो। तो for example this is Q and this is R, तो ये हो गया आपका Q and this is R. तो क्यू आर कितना है 5.4, तो यहाँ पे आपको 5.4 का स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करना पड़ेगा। उसके बाद आपको पी बनाना है ना, तो पी से क्यू का कितना डिस्टेंस है 4.2, यानी कि आप क्यू से आप क्या करोगे 4.2 का डिस्टेंस लेके इधर पे आप कट मारो, हो गया। वैसे ही यहाँ पे पी आने वाला है, तो पी से आर का कितना दिया हुआ है 4.8। अब यहाँ से 4.8 का कट मारो तो एक आपको मिल जाएगा पॉइंट, आप सीधा सीधा इसको कनेक्ट कर देना। तो ये बन गया एक ट्रायंगल आपका, कौन सा वाला, छोटा वाला, ये अंदर वाला पी आर क्यू, ये, ये पी हो गया, ये आर हो गया, क्यू हो गया। अब आपको क्या करना है, ये बनाने के लिए, ये जो बाहर का दिख रहा है ये कैसे बनेगा, इसका कुछ वैल्यू तो दिया नहीं हमें, तो वो बनाने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, ये जो ये आर दिख रहा है, ये आर जो पॉइंट है आपका, ये जो आर जो पॉइंट है, ठीक है, ये जो आर पॉइंट है, यहां से आपको एक एंगल ड्रॉ करना है, कितना भी आपके मर्जी का, लेकिन वो एक्यूट एंगल होना चाहिए, यानी कि 90 से कम होना चाहिए। तो मैं करता हूं इस प्रकार एक ड्रॉ, इस प्रकार मैं क्या करता हूं ड्रॉ करता हूं, समझ लो इसका नाम मैं रखता हूं आर एस, ये एस हो गया, ठीक है, ये वाला पॉइंट क्या हो गया, एस हो गया। तो मैंने क्या किया, यहां पे एक लास्ट स्टेटमेंट लिखता हूं, draw acute angle of ray R S, ray मैंने ड्रॉ किया आर एस नाम का। अब वो आर एस को क्या करना है, ये आर एस जो लाइन है इसमें आपको क्या करना है, सेगमेंट्स ड्रॉ करने हैं इक्वल लेंथ के। तो आपका कंपास ले लो राउंडर, और आपके हिसाब से ना इक्वल गैप का एक कट मारो, यहाँ पे आपने रखना, ठीक है ना, आपका जो राउंडर रहेगा इस तरह आप रखोगे, और इस तरह रखने के बाद आप यहाँ पे कट मारोगे, फिर आगे का पॉइंट सरकाओ, इस पे रखो, फिर यहाँ पे कट मारो, फिर उतना ही पॉइंट यहाँ पे रखो कट मारो, फिर उतना ही रखो यहाँ पे कट मारो। तो आपने इस प्रकार इसको चार हिस्सों में डिवाइड कर लिया, समझ लो, ठीक है। अब आपको क्या करना है, अब आपको यह करना है कि जो आपका ये पॉइंट रहेगा, ठीक है ना, थर्ड पॉइंट जो रहेगा, चार हिस्सों में आपने डिवाइड किया, तो आपका जो थर्ड पॉइंट रहेगा उसको आपको क्या करना है, आपके क्यू पॉइंट से क्या करना है, अटैच करना है। यानी कि आपने ये जो थर्ड पॉइंट है इसका नाम मैं रखूंगा आर वन, इसका नाम मैं रखूंगा are to, इसका नाम मैं रखूंगा आर थ्री, इसका नाम मैं रखूंगा आर फोर. ये चार पॉइंट आपको मिले हुए, करेक्ट है। अब ये तीसरा जो पॉइंट है, ये तीसरे को क्यू से कनेक्ट करो, समझ लो इसका नाम क्यू है, ये तीसरे को क्यू से कनेक्ट कर लो, कनेक्ट कर दिया, समझ में आ गया, समझ में आ गया। अब सेम आपको क्या करना है, ये जो लाइन है ना इसको थोड़ा लंबा खींच देना है। ये जो आपका एंगल वाला लाइन था इसको आपने लंबा खींच लिया, ठीक है, ये भी डॉटेड लाइन रहेगा तो चलेगा, ये डॉटेड लाइन है, ठीक है, डॉट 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 वाला लाइन, ठीक है। अब आपको क्या करना है कि सेम आपने जो ये लाइन खींचा था आर थ्री और ये वाला पॉइंट को क्यू पॉइंट को कनेक्ट करने के लिए सेम स्केल लेना है और उसके पैरेलल में, पैरेलल मतलब एकदम पैरेलल पता है ना आपको, अगर ये ऐसा है तो ये भी ऐसा होगा, ये ऐसा है तो ये भी ऐसा होगा, तो इसको पैरेलल बोलते हैं, करेक्ट है, आपको पता ही है, टेंथ में आ चुके हो आप लोग। तो सेम इसके पैरेलल में आपको यहां से आर फोर से एक सीधा लाइन खींचना है जो कि ये वाले लाइन को टच करेगा, जहां पे भी वो टच करेगा यहां पे एक पॉइंट मिल जाएगा और इसको आप सीधा कनेक्ट कर लो इससे, ठीक है। अब आपको क्या करना है कि ये जो लाइन था इसको भी थोड़ा सा एक्सटेंड कर देना है लंबा, क्या कर दिया आपने, लंबा एक्सटेंड कर दिया। और सेम इसी प्रकार ये जो लाइन आपका बना था जिसका नाम था पी क्यू, सेम उसके पैरेलल में यहां से आपको एक लाइन खींच देना है इस प्रकार से, और ये जो पॉइंट मिलेगा ये आपका बन जाएगा एल। तो आपका फाइनली ट्रायंगल क्या बन गया, दिस इज एल. ये वाला पार्ट पूरा देखो लंबा बना रहा हूं मैं इतना, ये आपका बन गया L, this is T point, तो एल टी आर और उसी के अंदर बन गया आपका पी क्यू एंड ये आर। समझ में आ रहा है? और इस प्रकार आपने इसको कंस्ट्रक्शन किया, ठीक है ना। ये क्यू पॉइंट है, क्यू पॉइंट अच्छे से लिख लो, ये क्यू पॉइंट है। समझ में आ रहा है? तो इस प्रकार आप लोग कंस्ट्रक्शन करोगे तो ऐसे अंदर वाले ट्रायंगल जो है बन पाएंगे। क्लियर है दोस्तों? तो उम्मीद करता हूं कि ये टाइप के क्वेश्चंस थोड़ा सा प्रैक्टिस की जरूरत है, बहुत सिंपल है। जो मैंने बात बोली है, जो जो मैंने कंसेप्ट बताया, जो जो स्टेप्स बताए, उसको प्रैक्टिस करो, खुद से प्रैक्टिस करोगे, जब बना लोगे तो कॉन्फिडेंस अपने आप आ जाएगा। नहीं तो ऐसे कितने भी वीडियो देख लो आपको नहीं समझेगा। तो वीडियो देखने के बाद खुद से ड्रॉ ट्राई करना, ड्रॉ करना, जब आप ड्रॉ कर लोगे तो आपके अंदर कॉन्फिडेंस आ जाएगा किस प्रकार मैंने बनाया। और इसी प्रकार के क्वेश्चन ज्यादा पूछते हैं एग्जाम में जो अंदर वाले होते हैं। क्लियर है दोस्तों? तो इसी के साथ हमारा आज का लेक्चर को मैं स्टॉप करूंगा, क्योंकि फोर पॉइंट वन जो प्रैक्टिस सेट चल रहा था इसमें मैंने जैसा बोला था आपको दो एग्जांपल कराऊंगा। पहला एग्जांपल में दो अलग-अलग ट्रायंगल ड्रॉ करना था, बहुत सिंपल था, वैल्यूज निकाला, ड्रॉ कर लिया। और इसमें आपको कंस्ट्रक्शन मेथड यूज करके आपने इसको सॉल्व किया और अलग से इसको रे बना के चार हिस्सों में डिवाइड करके आपने इसको ड्रॉ किया। तो ये था हमारा क्वेश्चन नंबर टू का answer. Question number three and question number four आपको मैं होमवर्क दे रहा हूं दोस्तों, जो कि आप देख सकते हो बहुत ही ज्यादा सिंपल है। क्वेश्चन नंबर थ्री में अगेन दो अलग-अलग ट्रायंगल बनेंगे। क्वेश्चन नंबर फोर में आपने देखा होगा ए एम टी है और ए एच ई है, यानी ए जो है वो रिपीट हो रहा है, दोनों में आ रहा है, इसका मतलब एक ही ट्रायंगल में दो बनेंगे इस तरह से। तो आप जरूर से बनाना और हमें कमेंट करके बताना कि आप लोग ड्रॉ कर पा रहे हो कि नहीं कर पा रहे हो। तो आज के लिए इतना ही, जल्द मिलेंगे हमारे अगले लेक्चर में, जिसमें और भी ऐसे ही आगे के टॉपिक्स आपको कराएंगे और आगे के प्रैक्टिस सेट कराएंगे, ठीक है। तो ये वीडियो आपको कैसा लगा है दोस्तों प्लीज हमें कमेंट करके बताना है, अपनी राय और सजेशन जरूर से देना है। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया, जो मेहनत हम आपके लिए कर रहे हैं आपको अच्छा लगा है दोस्तों, तो प्लीज ये वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा अपने सारे फ्रेंड्स लोगों को फटाफट से शेयर कर देना। एंड अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब कर देना, साथ में बेल आइकन को हिट कर देना, ताकि जब भी हम लोग वीडियोस अपलोड करेंगे आप लोग को नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। ठीक है फ्रेंड्स, तो मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में। ये वीडियो देखने के लिए thank you and good bye.